Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं कंपैरिजन करने वाला हूँ मॉस्किटो किलर, जो कि बहुत ही पॉपुलर मॉस्किटो किलर आपको मार्केट में देखने को मिल जाते हैं। इन तीनों में से कौन सा वाला मॉस्किटो किलर बेहतर है, कितना बाय कितना एरिया को कवर करेगा, किसकी रिफिल ज़्यादा टाइम तक चलेगी, कौन सा जो कि है ना कम टाइम, जैसे कि है ना आपने पाँच मिनट पहले लगाया जो कि एक्टिवेट हो गया, डेंगू वगैरह किल करना, जो कि मॉस्किटो किल करना स्टार्ट हो गया, कौन से वाले मशीन को जो कि तीस मिनट पहले, पंद्रह मिनट पहले, जो कि एक घंटे पहले लगाना पड़ता है, वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। तो आप भी सोचो कि अच्छा सा मॉस्किटो किलर परचेस करने के लिए आपका बजट अराउंड हंड्रेड रुपीज से लेके फाइव हंड्रेड रुपीज के बीच में है। तो ये Mortein वाला मैंने परचेस किया था क्वांटिटी में दो, जो कि अमेज़न से सारे परचेस किए हुए, सभी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। हंड्रेड रुपीज के करीब दो क्वांटिटी में ये ऑल आउट वाला भी मैंने परचेस किया था हंड्रेड रुपीज के करीब दो क्वांटिटी में। ये गोल्ड फ्लैश वाला मैंने परचेस किया था तीन रिफिल के साथ में, सिंगल मशीन आई थी जो कि मुझे वन सेवेंटी रुपीज के करीब पड़ा था। इन सभी के साथ में जो कि मुझे दो मशीन मिला है, Mortein वाले के साथ में, ऑल आउट वाले के साथ में। और अमेज़न पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम ये कोई टू हंड्रेड थ्री हंड्रेड का भी सेल कर रहा है, जो Best Seller रहेगी। इसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप एक बार चेक कर लेना। प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था, तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए, आप एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मशीन की क्वालिटी के बारे में। ओवरऑल तीनों की मशीन आपको है ना प्लास्टिक मटेरियल के देखने को मिलेगी। ये Mortein का मशीन है, इधर दो मोड देखने को मिलेगा, इंस्टेंट मोड है और जो कि नॉर्मल मोड है। तो ऑलमोस्ट ना कभी भी आप मॉस्किटो वगैरह जो कि ज्यादा मात्रा में तो इंस्टेंट मोड में रख सकते हो, कम मात्रा में तो नॉर्मल मोड में रखते हो। कुछ इस टाइप का नीचे से बिल्ड क्वालिटी है, सभी का फंक्शन सेम है। इधर लाइट इंडिकेटर है, इसके अंदर आप रिफिल डालोगे तो जो कि हीट होना स्टार्ट हो जाएगा, उसका जो कोल रहेगा वो हीट होना स्टार्ट हो जाएगा। इसके बाद में फिर जो नीचे कॉन्टेक्ट है उसके रिफिल्स वो इससे कॉन्टेक्ट होने के कारण जो कि गर्म होएगा, गर्म होने के कारण वो वेपर होएगी। तो जैसे कि मैं आपको इस रिफिल्स को ओपन करके भी शो कर देता हूँ, कुछ इस टाइप का आपको रिफिल्स का देखने को मिल जाता है। तो ये आपको जो कि इसके अंदर लगाना, लगाने के बाद में फिर इसे जो कि ये दिख रहा है इसे टाइट कर लेना है। तो ये that's it, आपका काम हो गया। उसी तरह आपको एक्टिव जो कि ऑल आउट का भी देखने को मिल जाता है, तो इसको भी आप यूज करना बहुत ही सिंपल है, सेम फंडा है, सभी का डिजाइन बस अलग है। इसके अंदर आपको प्लस और डबल प्लस मोड दिया गया, तो डबल प्लस मोड में ज्यादा रिफिल का यूज होता है और सिंगल प्लस मोड में कम रिफिल का यूज होता है। कोल जो कि जो इसका है वो आ, कम हीट होता है। और जैसे कि उसके बाद में गोल्ड प्लस आ जाता है, तो गोल्ड प्लस का भी आपको जो कि फ्लैश का ऑलमोस्ट सेम फंक्शनलिटी देखने को मिल जाएगा। इधर ऊपर फ्लैश करने पे इधर नॉर्मल मोड, इधर लाइट इंडिकेट करेगा जब इसे आप यूज करोगे। और ये मैं आपको कनेक्ट करके भी शो कर दूंगा। और इधर आप देख सकते हो, इधर आपको जो कि कॉल देखने को मिलेगा। तो जब भी ये गर्म होएगा, गर्म होने के कारण ऑटोमेटिकली इसके रिफिल्स यूज होएगा। और इसके मैं कॉल्स ओपन करके भी दिखा देता हूँ, तो आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का आपको देखने को मिल जाता है इसका। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जो ये Mortein का रिफिल है वो कितने टाइम तक चल जाएगा। तो इसे आप कनेक्ट करके यूज करोगे इंस्टा जो कि मोड पे, तो आपका अराउंड चल जाएगा तीस दिन, नॉर्मल मोड पे दस दिन ज्यादा चल जाएगा, ज्यादा रिफिल का जो कि बचत हो जाएगा। तो तीस दिन देखने को मिल जाता है, ट्वेंटी एट डे से लेके है ना अराउंड थर्टी डे तक। और रेगुलर आप आठ घंटा नौ घंटा यूज करो तो आराम से तीस दिन चल जाएगा। वैसे ज्यादा यूज करो मतलब पूरा दिन लगा के रख रहे हो तो पंद्रह दिन में भी बीस दिन तक ही चलेगा। और उसके बाद में बात कर लेते हैं ऑल आउट वाले का, तो ऑल आउट वाला भी आपको अराउंड देखने को मिल जाता है ट्वेंटी एट ट्वेंटी नाइन डे के करीब, जो कि प्लस प्लस मोड में, सिंगल प्लस मोड में भी आपको अराउंड देखने को मिल जाएगा थर्टी फाइव फोर्टी डे के करीब। उसके बाद में गोल्ड फ्लैश की बात करें तो गोल्ड फ्लैश का भी आपको सेम डे ही देखने को मिल जाता है ट्वेंटी नाइन ट्वेंटी एट डे के करीब, जो कि फ्लैश मोड में और नॉर्मल मोड के अंदर की बात करें तो ये अराउंड आपका चल जाएगा पैंतालीस दिन के करीब। और जैसे कि सभी मशीन के मेंशन रहते हैं कि सिक्सटी डे में भी फोर्टी फाइव डे इतना इतना चलता है, तो वो जो कि मैं भी कैलकुलेट करके सेवन आवर सिक्स आवर का ही कैलकुलेट करते रह गए। और जैसे आप पूरा दिन यूज करो तो बीस पच्चीस दिन ही चलेगा, मतलब पूरा दिन आपने लगाया हुआ है। और जैसे कि आपने पूरा दिन नहीं यूज कर रहे हो, दो तीन घंटे के लिए यूज कर रहे हो, जब भी ऑफिस वगैरह में आ रहे हो मच्छर तब यूज कर रहे हो, बाद में ऑफिस बंद कर रहे हो, तो मे बी साठ दिन, पैंसठ दिन और इससे ज़्यादा दिन भी रिफिल ये आराम से चल जाएंगे। अब एरिया कवर की बात कर लेते तो सभी मशीन डेढ़ सौ स्क्वायर फीट का एरिया आराम से कवर कर लेते हैं। इससे ज़्यादा बड़ा एरिया है, जैसे कि दस बाय पंद्रह की रूम हो गई, दस बाय बीस की रूम हो गई, तो आराम से एक सिंगल मशीन कवर कर लेगा। इससे ज़्यादा बड़ा एरिया तीन सौ फीट के करीब है, अढ़ाई सौ फीट के करीब है, मतलब स्क्वायर फीट के करीब है, जो कि दस बाय पच्चीस की रूम हो गई, दस बाय तीस की, तो आपको दो मशीन को यूज़ करना पड़ेगा, जो कि एक राइट साइड में मतलब ऑपोजिट डायरेक्शन में दो लगाने पड़ेंगे। तो जो अधिकतर डेढ़ सौ स्क्वायर फीट के एरिया के पास में जो मच्छर रहेगा वो फटाफट किल हो जाएगा, इससे ज़्यादा दूर रहेंगे तो इसमें जो कि इफेक्ट होना थोड़ा टाइम ले लेता है, तो वो वो वजह से आपको दो मशीन को यूज़ करना पड़ सकता है। अब फंक्शनैलिटी की बात करें तो जैसे कि Mortein के अंदर इंस्टा मोड दिया गया, तो इसका जो कि हंड्रेड परसेंट प्रोटेक्शन दिया गया, और ये जो कि है ना जैसे लगाओगे वैसे पाँच मिनट में आपका ये एक्टिवेट हो जाएगा, और पाँच मिनट पहले, जैसे सोने के पाँच मिनट पहले लगाओगे, जैसे उसके बाद में पाँच मिनट में जो भी मच्छर वगैरह रहेंगे वो मरना स्टार्ट हो जाएगा। वही ऑल आउट वाला हो गया, गोल्ड फ्लैश वाला हो गया, ये आपको पंद्रह से बीस मिनट पहले लगाना पड़ेगा। इसके बाद में जो मच्छर वगैरह रहेंगे वो किल होना स्टार्ट हो गया। तो Mortein वाला थोड़ा सा ज़्यादा फास्ट है एज कंपेयर टू बाकी वाले से। और जब भी आप जैसे कि Mortein वाले को लगाओगे प्लग में तो आपको इधर लाइट इंडिकेट करेगी, और ये हमारा जो कि इंडिकेट करेगा कि ये पावर ऑन हो चुका है। लाइट इंडिकेट नहीं कर रही तो मतलब आपके मशीन के अंदर कुछ प्रॉब्लम है, तो आपको चेक कराना पड़ेगा। और जैसे आप एक्टिव प्लस वाले को भी लगाओगे, ऑल आउट वाले को भी लगाओगे, तो इसके भी आपको है ना ऊपर जो कि लाइट इंडिकेट करेगी, इसकी हिडन लाइट है और थोड़ा सा इसका जो कि प्रीमियम लुक देखने को मिल जाता है। और इसके अंदर एक और एडवांस फीचर है ये जो है, इसे आप रोटेट भी कर सकते हो। जैसे कि आपका प्लग है ना हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में या वर्टिकल डायरेक्शन में, तो आप दोनों डायरेक्शन में इसे यूज कर सकते हो। अब इसे रोटेट कैसे करना, रोटेट करके भी मैं आपको शो कर देता हूँ। तो इधर आप देख सकते हो इस तरह आपको रोटेट कर लेना, बाद में फिर इस तरह आपको रोटेट कर लेना, और ये जब रोटेट करोगे उसके बाद में एक साउंड आएगा इस टाइप का, मतलब ये लॉक लग गया। तो आपका प्लग स्ट्रेट डायरेक्शन में, तो आपको इस तरह से यूज कर लेना है। और इन सभी मशीन का जो ये ऊपर का, ये नीचे जो रिफिल नीचे रहना चाहिए, ऊपर रहना चाहिए, इस तरह या इस तरह या इस तरह, या फिर टेढ़ा नहीं लगाना है प्लग के अंदर, आपको सीधा लगाना है। अब गोल्ड फ्लैश की मशीन की बात कर ले तो इसके अंदर आपको सामने की ओर एक नॉर्मल सी लाइट इंडिकेटर देखने को मिल जाती है। जब भी पावर ऑन करोगे तो इस प्लग में लगाओगे तो लाइट इंडिकेट करेगी, और इधर आपको नीचे जो कि सेम फंक्शनैलिटी देखने को मिल जाएगी, इधर आपको प्लग देखने को मिल जाएगा। अब ये गोल्ड फ्लैश के अंदर इसके जो रिफिल आते हैं वो इसके अंदर ही लगा सकते हैं। वही बात कर लेते हैं हमारे जो कि ऑल आउट वाले के जो रिफिल आते हैं वो दूसरे मशीन में भी लगा सकते हो, Mortein वाले जो रिफिल आते हैं वो दूसरे मशीन में भी लगा सकते हो। जैसे कि मैं आपको लगा के भी दिखा देता हूँ। तो ये हमारा ऑल आउट का जो कि रिफिल है और ये हमारा जो कि Mortein का है। तो अभी जैसे कि मैं Mortein वाला है ना इसके अंदर टर्न करता हूँ, इसके बाद में टाइट करता हूँ, तो आप देख सकते हो हमारे ये एक्टिव वाले जो ऑल आउट वाले के अंदर Mortein का रिफिल इजिली लग गया, और इसे आप इसके अंदर भी यूज कर सकते हो। वही आप है ना ऑल आउट वाले के जो रिफिल है, जैसे कि ये हमारा ऑल आउट वाले का रिफिल है और ये हमारा Mortein का जो कि मशीन है, तो ये Mortein वाले के अंदर भी इस तरह आप इसके अंदर डाल के इसके बाद में इसे आप रोटेट करके टर्न करके टाइट करोगे तो हमारा ऑल आउट वाला जो कि है ना Mortein वाले के अंदर लग गया। अब वही बात कर लेते हैं हमारा ये फंक्शनैलिटी जो कि गोल्ड फ्लैश वाले के बारे में। तो गोल्ड फ्लैश वाले के अंदर इसके खुद के ही रिफिल्स लगते हैं, दूसरे कोई भी रिफिल आप नहीं लगा सकते हो। ये मैं ट्राई करूंगा लगाने के लिए, टर्न करने के लिए तो ये हमारा टाइट होएगा ही नहीं और ये हमारा जो कि बाहर निकल जाएगा। और वही मैं आपको Mortein वाला भी जो कि लगा के दिखा देता हूँ, तो Mortein वाला भी मैं इस मशीन के अंदर लगाऊंगा तो आपको देख सकते हो ऐसे मैं टर्न कर रहा हूँ, रोटेट कर रहा हूँ, रोटेट कर रहा हूँ, रोटेट कर रहा हूँ, ये टाइट नहीं हो रहा है, ये जा रहा ही नहीं है इधर, आप देख सकते हो ये अंदर जा रहा ही नहीं है, बस बाहर निकल जा रहा है। तो ये गोल्ड फ्लैश वाले ने जो कि इनकी कंपनी की स्ट्रेटेजी है, जो कि इनका मशीन ले तो इनके रिफिल लगे और इनके रिफिल जो कि ज़्यादा से ज़्यादा बिकते रहे। और वही हमारा Mortein वाला भी जो कि अलाउ करता है दूसरे कंपनी के आप लगा लीजिए, कोई इशू नहीं है। वही All Out वाला भी दूसरे कंपनी के आप लगा लीजिए, कोई भी इशू नहीं। वही आपके जो गोल्ड फ्लैश के रिफिल है वो इन दोनों में नहीं लगेंगे, इन दोनों के एक्सचेंज होकर लग जाते हैं। तो सभी चीजें मैंने डिटेल में बता दी है, कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो ये Mortein वाला मैंने परचेस किया था अराउंड हंड्रेड रुपीज के करीब, दो क्वांटिटी में। यही All Out वाला भी हंड्रेड रुपीज के करीब परचेस किया था दो क्वांटिटी में। गोल्ड फ्लैश वाला मैंने परचेस किया था वन सेवेंटी के करीब और तीन रिफिल और सिंगल मशीन आई थी। तो अमेजन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, टू हंड्रेड थ्री हंड्रेड का भी सेल करा, जो Best Seller है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। और ये वीडियो आप टू थाउजेंड ट्वेंटी टू या फिर टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में देख रहे हो, सिक्स सिक्स मंथ में हमारे इस टाइप के मशीन अपडेट होते रहते हैं, जो लेटेस्ट वाले रहेंगे उनकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा, वीडियो अच्छा लगा जाता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। ऐसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.